तो हमने हमारे जो नेक्स लेक्चर में डिस्कस करा था हमारा स्वापिंग भा प्रोग्राम पॉइंटर्स के थू वो हम यहां पर अब प्राक्टिकली इंप्लिमेंट करते हैं सबसे पहले हमें यहां पर हैड्रफाइड करनी पड़ेगी इंक्लूड आयो स्ट्रीम.च नेक्स्ट हैड्रफाइड हम इंक्लूड करेंगे कॉनियो.च इसके बाद हम हमारा मेंट फंक्शन स्टार्ट करेंगे जिसके अंदर हमने बनाये हैं दो वेरिएबल्स ए जिसको वैल्यू हमने दी थी 10 एक बी वैल्यू डिक्लियर करें हैं और उसे इनिशलाइज कर रहे हैं 20 से.च नेक्स्ट हम बना रहे हैं दो पॉइंटर्स पॉइंटर पी 1 जिसे हमने वैल्यू दी है अड्रेस ओफ ए और पॉइंटर्स पी 2 जिसे हमने वैल्यू दी है अड्रेस ओफ बी अब हम यहाँ पर क्लियर स्क्रीन फंक्शन लिख लेते हैं सी आउट हम यहाँ लिखेंगे बिफोर स्वापिंग वैल्यू तो बिफोर स्वापिंग new line से A की value equals to and then B equals to और यहाँ पर इन दोनों के बीच में हम slash T लगा देते हैं for tap shift अब हम यहाँ पर हमारा calculation perform करते हैं so pointer P1 equals to pointer P1 plus pointer P2 pointer P2 equals to pointer P1 minus pointer P2 so जो अब हमारी P2 की updated value है उससे हमने हाँ पर pointer P1 में minus कर रहा है next अब हम यहाँ पर प्रिंट कर आ रहे हैं C out after swapping A equals to और B की value हम प्रिंट कर आ रहे हैं so slash T tap shift के लिए B equals to B की value अब हम यहाँ लगाएंगे get ch function and over हम इसे save कर देते हैं compile करते हैं no errors run करते हैं so before swapping यहाँ पर values one minute यह जो B की value है वो हमने उसमे ही प्रिंट करा दी है double quotes के अंदर so हम यहाँ पर double quotes over करेंगे और यह वाले quotes डालेंगे again हम इसको save करेंगे compile करेंगे and then run करेंगे so यहाँ values आ गई before swapping A equals to 10 B equals to 20 after swapping A equals to 20 B equals to 10 तो हमने इस वीडियो में समझा pointers की मदद से हम किस प्रकार हमारे दो variables की values को swap कर सकते हैं C++ program के अंदर आर और नहाँ पूह हम दो uh